हेलो एवरीवन, कैसे हो दोस्तों? तो आज के इस video में हम लोग, अगर आप CSIR NET exam के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं, सोच रहे हैं कैसे प्रिपेयर करूं, तो सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि CSIR NET exam का पैटर्न क्या है और उसका सिलेबस क्या है, हमें क्या-क्या पढ़ना है और किस प्रकार के क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं इस एग्ज़ाम में। आज के इस video में हम लोग इसी इसी के लिए चर्चा करने वाले हैं। आइए सबसे पहला हम लोग पैटर्न समझ लेते हैं कि CSIR NET Mathematical Science के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो फिर एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है। सबसे पहली बात ये जानना ज़रूरी है कि पेपर में हमारे पास तीन सेक्शंस में अपना पेपर बटा हुआ होता है, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी। इसमें पार्ट ए में अपने पास टोटल 20 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ऐसे तीन सेक्शंस में अपना पार्ट पेपर बटा हुआ होता है, जिसमें अपने पास पार्ट ए में टोटल 20 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पार्ट बी में टोटल 40 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और पार्ट सी में हमारे पास 60 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसमें आप टाइप कौन सा होता है क्वेश्चंस का, तो दो प्रकार के question CSIR NET Mathematical Science में पूछे जाते हैं, एमसीक्यू और एमएसक्यू। एमसीक्यू मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जहां पर आपको एक ही आंसर करेक्ट होगा चार ऑप्शन में से, और मल्टीपल सेलेक्ट टाइप का क्वेश्चन मतलब हमारे पास एक या एक से ज़्यादा ऑप्शंस भी करेक्ट हो सकते हैं फॉर अ गिवन क्वेश्चन। और जब आप सारे क्वेश्चंस, क्वेश्चन के सारे ऑप्शंस जो सही हैं उनको टिक करोगे तभी जाके आपको मार्क मिलेगा उस क्वेश्चन का, अदरवाइज मार्क्स नहीं मिलते। अगर मान लेते हैं कि एक क्वेश्चन है एमएसक्यू टाइप का और जिसके दो ऑप्शंस करेक्ट हैं, आपने एक ऑप्शन तो करेक्ट टिक कर लिया लेकिन दूसरे का नहीं टिक किया, तो आपको कोई मार्क नहीं मिलेगा। जब आप दोनों ऑप्शंस को टिक करोगे तब जाके आपको उसका मार्क मिलेगा। तो दो प्रकार के क्वेश्चन हैं, एमसीक्यू और एमएसक्यू। यहाँ पर पार्ट ए जनरल एप्टीट्यूड का क्वेश्चन होता है बेसिकली, जहां पर पार्ट ए में आपके पास 20 क्वेश्चंस एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं। पार्ट बी में जो 40 क्वेश्चंस है वो भी एमसीक्यू है। पार्ट सी में अपने पास जो क्वेश्चंस है वो मल्टीपल सिलेक्ट टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। और ये बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं अगर एग्जाम क्वालिफाई करना है तो। अब हमारे पास टोटल जो मार्क्स होते हैं, ये हमारे पास टोटल मार्क्स 200 होते हैं इस पेपर के, और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस अपने पास कितने हो जाते हैं, 120 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें पार्ट ए में 20, पार्ट बी में अपने पास 40, 60 हो गए, और पार्ट सी में अगेन 60 क्वेश्चंस, यानी कि टोटल 120 क्वेश्चंस हमारे पास इस एग्जाम में पूछे जाते हैं। दो पैटर्न के क्वेश्चंस, एमसीक्यू, एमएसक्यू। आप मैक्सिमम कितने अटेम्प्ट कर सकते हैं पार्ट ए में, जो 20 क्वेश्चंस है उसमें से मैक्सिमम आप 15 क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं। पार्ट बी में भी जो 40 क्वेश्चंस है उसमें से आप मैक्सिमम 25 अटेम्प्ट कर सकते हैं।
और पार्ट सी में अपने पास टोटल 60 क्वेश्चन है, उसमें से आप मैक्सिमम 20 क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि टोटल 120 में से आप मैक्सिमम 60 क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो इन्हीं के मार्क्स टोटल आपके लिए 200 हो जाते हैं। अब यहाँ पर पार्ट ए में जो 20 क्वेश्चंस है जिसमें आप मैक्सिमम 15 अटेम्प्ट कर सकते हैं, हर एक क्वेश्चन 2 मार्क के लिए है। पार्ट बी में जो 40 क्वेश्चंस हैं उसमें से 25 मैक्सिमम अटेम्प्ट कर सकते हैं, हर एक क्वेश्चन 3 मार्क के लिए है। और जो पार्ट सी में अपने पास 60 क्वेश्चन है जिसमें आप मैक्सिमम 20 अटेम्प्ट कर सकते हैं, उसके लिए हर क्वेश्चन के लिए 4.75 मार्क्स हैं। तो टोटल मार्क्स यहाँ पर 15 मैक्सिमम अटेम्प्ट कर सकते हैं, हर क्वेश्चन 2 मार्क के लिए तो 30 मार्क। देन पार्ट बी में अपने पास मैक्सिमम 25 अटेम्प्ट कर सकते हैं, हर एक क्वेश्चन 3 मार्क के लिए तो 75 मार्क्स। और पार्ट सी में अपने पास जैसे देख सकते हैं कि यहाँ पर 95 मार्क्स होंगे जब हम लोग 20 क्वेश्चंस 4.75 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो हमारे पास टोटल पेपर जो हो गया वो हो गया 200 मार्क का पेपर। नेगेटिव मार्किंग है क्या? जी हाँ, दो पार्ट ए के लिए और पार्ट बी में अपने पास नेगेटिव मार्किंग है। पार्ट ए में क्वेश्चन अगर आप गलत कर देते हो तो आपका 0.5 मार्क्स डिडक्ट किया जाएगा, और पार्ट बी के क्वेश्चंस के जब आप क्वेश्चंस गलत करते हो तो एक क्वेश्चन के लिए 0.75 मार्क्स आपका डिडक्ट किया जाएगा। पार्ट सी में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ये बात जरूर याद रखना। तो ये है हमारे पास exam pattern CSIR NET का, अगर आप मैथमेटिकल साइंस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं और हम लोग समझते हैं कि सिलेबस क्या है, हमें क्या क्या पढ़ना होता है CSIR NET mathematics के लिए। तो सबसे पहले तीन पे, तीन पार्ट्स में जो पेपर बटा हुआ है उसमें पार्ट ए में हमारे पास जनरल एप्टीट्यूड पूछा जाता है। तो ये किसके लिए है? ये पार्ट ए के लिए है। जनरल एप्टीट्यूड में आपको कौन से कौन से टॉपिक्स के ऊपर क्वेश्चंस पूछेंगे, तो वो है logical reasoning, graphical analysis, analytical ability, numerical ability, quantitative comparison, series formation and puzzles. In topics को आपको प्रिपेयर करना है पार्ट ए के लिए। देन पार्ट बी और सी जिसमें Mathematics आपको पूछा जाता है, जो आपका कोर सब्जेक्ट है, उसमें अपने पास जो पेपर्स है जो हम लोगों ने उसको डिवाइड किया चार यूनिट्स में, हम लोगों ने सीएसआई ने जो डिवाइड किया चार यूनिट्स में, जहाँ पर यूनिट वन जिसमें अपने पास रियल एनालिसिस और लीनियर अलजेब्रा पूछा जाता है।
यूनिट टू में अपने पास कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, अलजेब्रा और टोपोलॉजी पूछा जाता है। जो यूनिट थ्री है जिसमें आपके पास ordinary differential equation, partial differential equation, numerical analysis, calculus of variation, integral equations and classical mechanics पूछा जाता है। और यूनिट फोर स्टैटिस्टिक्स के लिए पूछा जाता है। मैथ्स और स्टैट के लिए हमारे पास एक ही पेपर होता है, ठीक है। तो ये हमारे पास जस्ट मोटा मोटा सिलेबस हो गया। डिटेल्ड सिलेबस अगर आपको जानना है तो आपको सिंपली I F S online dot com इस वेबसाइट को आपको विजिट करना है, वहां से आपको डिटेल्ड सिलेबस मिल जाएगा कि CSIR NET Mathematics का क्या है, ठीक है। चलिए फिर आपको एग्जाम पैटर्न समझ में आ गया और आपको कौन सी कौन सी टॉपिक्स के लिए प्रिपेयर करना है इस एग्जाम के लिए वो भी आपको समझ में आ गया। तो डिटेल्ड सिलेबस के लिए हमारे वेबसाइट के ऊपर ज़रूर एक बार विजिट करिए। इसी के साथ आज के इस वीडियो में हम लोग यही रुकते हैं। आई होप आपकी, आपके लिए ये इंफॉर्मेटिव, जो इंफॉर्मेशन है वो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो थैंक यू सभी को एंड हैप्पी लर्निंग।